नमस्कार, आप देख रहे हैं Today24 News और मैं हूं आपके साथ सपना मद्देशिया।
परतापुर के दिल्ली देहरादून बाईपास स्थित बीआईटी कॉलेज में पढ़ने वाली आधा दर्जन छात्राएं बृहस्पतिवार दोपहर परतापुर थाने पहुंची और आरोप लगाते हुए बताया कि बुधवार दोपहर जब वह कैंपस में अपनी सहपाठी छात्राओं के साथ बैठी थी, तभी कॉलेज में पढ़ने वाला छात्र हर्ष निवासी घोपला वहां पहुंचा और नशे की हालत में छात्राओं को गंदी गंदी गालियां देने लगा, जिसके बाद बताया जा रहा है कि इसका विरोध ईशा तनेजा नाम की छात्रा ने किया तो आरोपी नशेड़ी छात्र ने ईशा तनेजा को सबके सामने तमाचा भी मार दिया और बाहर निकलकर देख लेने की धमकी देकर वहां से फरार हो गया, जिसके बाद इस बात की सूचना परतापुर थाने पुलिस को दी गई। उसके बाद भी कार्रवाई न होने पर बृहस्पतिवार को छात्रा पहुंची परतापुर थाने। छात्राओं का आरोप है कि सूचना के बाद भी परतापुर पुलिस ने अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की, या फिर यह कह सकते हैं कि किसी बड़ी घटना का इंतजार कर रही है परतापुर पुलिस। जहां एक तरफ योगी सरकार का दावा है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसके बाद भी बेटियां सुरक्षित नहीं हैं। योगी पुलिस योगी के मंसूबों पर पलीता लगाती हुई नजर आ रही है, जिसके बाद छात्रों ने कॉलेज प्रशासन सहित परतापुर पुलिस को आरोपी के खिलाफ तहरीर दी, पर 24 घंटे बीत जाने के बाद भी आरोपी छात्र पर कोई कार्रवाई नहीं हुई तो बृहस्पतिवार दोपहर पीड़ित छात्रा आधा दर्जन छात्राओं के साथ थाने पहुंची और आरोपी की गिरफ्तारी की मांग की है, जिसके पास भी अभी तक आरोपी पुलिस की गिरफ्त से दूर है।
बेटा क्या नाम है आपका?
तिशा धमीजा।
क्या घटना हुई आज?
कल हम सब हम तीन लड़कियां बैठी थी और पूरे ग्राउंड के सामने एक लड़का आता है ड्रिंक करके, वो हमारे साथ मिसबिहेव करने लगा, इसे गाली दी, इसे धक्का मारा और मेरे थप्पड़ मार के चला गया और फिर गायब हो गया। जब हमने कॉलेज में कंप्लेंट की।
जो आपने थाने को सूचना दी है, क्या आश्वासन दिया इन्होंने?
तो क्या
पुलिस ने जो पुलिस से जो सूचना दी आपको पुलिस तो उसने क्या आश्वासन दिया पुलिस ने आपको?
पुलिस अभी अभी तक कुछ स्टेप नहीं लिया। कल हमने पूरा दिन वेट किया, इन्होंने हमें फ़ोन तक नहीं किया। अब हम फिर से आए हैं।
अच्छा, कल कहा था आपने इन्हें?
कल फिर हाँ बोला था, उसी समय आए थे हम जब ये हमारे साथ घटना घटी थी।
तो अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं है?
नहीं।
ठीक है, बोल दो।
अब हम उसके गांव जा रहे हैं।